Hello everyone, welcome to SK tutorial. Ratio and proportions chapter के एपिसोड 2 में आपका स्वागत है। हम लोग देख रहे थे रेशियो एंड प्रोपोर्शंस के कुछ बेसिक क्वेश्चंस को। आज हम लोग शुरू करेंगे क्वाइन बेस्ड टाइप्स के क्वेश्चन से। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन से। क्वेश्चन है, ए बैग कंटेन्स 50 पैसे, 25 पैसे and rupees 1 coin in the ratio of 6:8:5. Total amount in bag is rupees 420. Find the amount of 50 paise and 25 paise and also find their coins. Questions को हिंदी में मैं एक्सप्लेन कर देता हूं कि एक बैग है जिसमें 50 पैसा का, 25 पैसा का और 1 रुपया का सिक्का है, और वो जो सिक्का है 6:8:5 में है, और कुल जो रुपया है उस बैग में 420 रुपया। तो क्वेश्चन में कहता है कि 50 पैसे के और 25 पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो और वो कितने सिक्के थे, कितने रुपये थे, वो फाइंड करो। तो चलिए प्यारे बच्चों, इसको हम लोग अच्छे से बनाते हैं बहुत ही प्यारा तरीका से। क्वेश्चन है 25 पैसे, 25, 50 पैसे, 25 पैसे एंड 1 रुपीज के क्वाइन है, राइट। रेशियो क्या है 6:8:5। तो ये इसको is to में लिख दीजिए, इसमें लिख देंगे is to में, राइट। तो अब देखिए प्यारे बच्चों कि ये 50 पैसे को रुपीज में कन्वर्ट कर दीजिए। तो हम लोग जानते हैं कि एक रुपीज में कितना पैसे होते हैं, 50 पैसे इंटू में 2 कर देते हैं। तो यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा बेसिकली आपका रुपीज में कन्वर्ट अगर आप इसको करेंगे तो 3 रुपीज हो जाएंगे। उसी तरह से यहां पर एक रुपीज में कितने 25 पैसे के क्वाइन हो सकते हैं, 4 हो सकते हैं। तो यहां पर 8 क्वाइंस हैं, that means यहां पर ये 2 रुपीज हो गए। और 1 रुपीज के कितने क्वाइन हैं, 5 क्वाइन हैं, तो कितने रुपीज हो गए, 5 रुपीज हो गए। तो हम लोगों ने क्या किया, सभी पैसे को रुपीज में पहले कन्वर्ट कर लिया, राइट। तो इसको लिख सकते हैं इन रुपीज में चेंज किया हमको, हम लोगों ने इन चेंज इन रुपीज, ठीक है, चेंज किया हम लोगों ने रुपीज में पैसे को, राइट। अब यहां पर कहता है आपको फाइंड करने के लिए क्वाइन को, तो 50 पैसे की क्वाइन को फाइंड करेंगे कितना हो जाएगा, 50 पैसे का फाइंड करना है। 50 पैसे का रेशियो क्या है, 3 क्वाइंस है, 3 बाय में हम लोग जानते हैं जिसका भी फाइंड करना होता है उसको न्यूमरेटर में लिखते हैं और जिसका फाइंड नहीं करना होता है वो सभी का सम, यानी कि और सभी रेशियो जितना दिया हुआ है इसका सम कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, 3 + 2 हो जाएगा 5 5 5 10, तो बाय में 10 कर देंगे। टोटल रुपीज बैग में कितना है, 420 रुपीज है। सॉल्व कर दीजिए इसको, तो कितना हो जाएगा 42 इंटू 3 जब करेंगे आप लोग तो आ जाएगा 126। ये जो है ये आया है अमाउंट 126, क्या आया है, अमाउंट आया है, क्योंकि हम लोगों ने अमाउंट का रेशियो लिया था। तो अगर नंबर ऑफ कॉइन्स फाइंड करने होंगे तो 50 पैसे के कितने कॉइन्स होंगे, डबल हो जाएंगे जस्ट। तो हम लोग इसको क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 250 कॉइन्स हैं बैग में, टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स कितने हैं 250। और अगर कहा जाएगा 50 पैसे के कितने अमाउंट हैं तो कहेंगे सर 50 पैसे के अमाउंट जो है वो है 120। नेक्स्ट दूसरा भी है 25 पैसे का भी निकालना है, तो सेम इसी तरह से 25 पैसे का भी निकाल लेंगे हम लोग। 25 पैसे का रेशियो क्या हो जाएगा 2, बाय में क्या हो जाएगा 10, इंटू में 420, और यहां पर भी कितना हो जाएगा 84 रुपीज हो जाएगा। और 84 रुपीज है, अगर इसका 24 पैसे का तो 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहां पर कितना हो जाएगा 336 कॉइन्स हो जाएंगे। और ये हो गया आपका अमाउंट। I hope आप लोग यहां तक समझ गए होंगे अच्छे से इस क्वेश्चंस को। तो ये इस तरह से ये क्वेश्चंस बन गया, राइट। तो मैं चूंकि एक्सप्लेन कर रहा हूं इस वजह से ये सभी क्वेश्चंस को समझाने में टाइम लग रहा है, और मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि बेसिक से भी अगर कोई बच्चा मैथ्स पढ़ रहा है तो उसको भी समझ में आनी चाहिए, अगर अच्छे से सीखना चाह रहा है तो। चलिए इसी तरह की क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं। दूसरा वाला आपके स्क्रीन के ऊपर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। ए बैग कंटेन्स 25 पैसे, 10 पैसे, 5 पैसे coins in the ratio of this. Total amount in bag is rupees 30. Find the amount of 10 paise and a coin of 5 paise. Videos को भी पॉज करिए और पिछला वाला जो क्वेश्चन जिस तरह से मैंने सॉल्व किया था उसी तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होंगे, और खुद से सॉल्व करने की ट्राई करिए। क्या आपसे सॉल्व हो पाती है? मैं फिलहाल इसको सॉल्व करना शुरू कर देता हूं। आप लोग अगर करना चाहते हैं तो वीडियोज को पॉज करके कर सकते हैं। सबसे पहले मैं लिखूंगा 25 पैसे के कॉइन, 10 पैसे के कॉइन एंड 5 पैसे, और रेशियो क्या है 1:2:3। ठीक है, बहुत अच्छा। रेशियो को मैं कन्वर्ट करूंगा रुपीज में, ठीक है। तो यहां पर बेसिकली ये क्या हो जाएगा, 25 पैसे ही रहेंगे, ये 20 पैसे हो गए, और ये हो गए आपका 5 पैसे की कॉइन है तो 15 पैसे हो गए।
ठीक है। अब यहां पर दिख रहा है क्लियरली कि ये 5 5 जा और 5 4 जा और 5 3 जा, तो यानी कि एक नया रेशियो बना 5:4:3 के रेशियो में एक हम लोगों को नया रेशियो देखने को यहां पर मिल रहा है। इस ये जो है आपका, ये था number of coins, number of coins यानी सिक्कों की संख्या थी, और ये जो आया है ये है आपका अमाउंट। क्या है बच्चों? अमाउंट। अब यहां पर आपको फाइंड करनी है रुपया को, किसका? 10 पैसे के क्वाइन को। तो 10 पैसे का जो क्वाइन है उसका रेशियो क्या है? उसका अगर आप रेशियो देखेंगे तो वो 4 है। तो यानी कि लिखेंगे यहां पर 4 बाय में टोटल रेशियो का सम कितना हो जाएगा, 5 4 9, 5 4 9 3 12, तो 12 इंटू रुपया टोटल दिया हुआ कितना है 30। जब इसको सॉल्व करेंगे आप लोग तो ये आ जाएगा कितना, फटाफट से बताएंगे सॉल्व करके, 3 4 जा और 3 10 जा, और ये 4 4 कैंसिल आउट, बचेगा 10, तो 10 कॉइन्स हो जाएंगे, राइट। यहां तक क्लियरली समझ में आ गया। अगर यहां पर दूसरा नंबर अगर बात करूं, यहां पर 5 पैसे की बात करूं अब, तो 5 पैसे वाला ये पहला नंबर क्वेश्चन बन गया, 10 पैसे वाला ये वाला बन गया क्वेश्चन। अब दूसरा वाला ये 5 पैसे वाला, इसको देख लेते हैं, दूसरा नंबर क्वेश्चन यहीं पे, तो 3 हो जाएगा, क्योंकि 5 पैसे का कितना कॉइन्स है, 3, रेशियो कितना है 3, तो 3 बाय में लिखेंगे 12 इंटू में 30, 3 4 जा 3 10 जा, यहां से 2.5 इंटू 3 करेंगे तो हो जाएगा 7.5। तो ये 7.5 क्या निकला, ये निकला बेसिकली आपका रुपया में, लेकिन इस ये 20 से इसको हम लोगों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है टोटल रेशियो कितना है 10 इसका एक रुपीज में कितना ये होता है, 5 पैसे होते हैं। 1 रुपीज में 5 पैसे कितने होते हैं, तो कहेंगे सर 20 होता है, है ना। तो इसीलिए तो यहाँ पर 20 से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब इसको 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आंसर आएगा 150। तो ये 150 रुपीज इसका आंसर। I hope आप समझ गए होंगे इन क्वेश्चंस को। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन एक और लास्ट क्वेश्चन है जो कि आपका क्वाइन बेस्ड क्वेश्चन है। सॉल्व करेंगे आप लोग, आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुकी है questions. A bag contains 58 number of coins in the form of rupees 5, rupees 2, rupees 1. Ratio of three of their amount is 2:3:1. Find the number of coins of Rs 5.
तो यहां पर क्लियरली मेंशन करेंगे सभी चीजों को, क्या हो जाएगा, 5 रुपीज का क्वाइन है, 2 रुपीज का क्वाइन है और 1 रुपीज का क्वाइन है। तो क्या हो जाएगा, 2:3:1 के रेशियो में गिवन है, राइट। इस रेशियो को आप मान लीजिए कि अमाउंट है, है ना। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, इसको जब कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, बेसिकली रेशियो के फॉर्म में बात करेंगे तो, और find the number of coins in 5 पैसे, 5 रुपीज के नंबर ऑफ कॉइन्स फाइंड करने हैं। बैग में कंटेंट है total number of 58 number of coins है, यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर एक कॉन्सेप्ट मैं दे रहा हूं, इसको साइड में लिख लीजिएगा नोट्स में, कि कॉइन अगर दिए हुए रहेंगे और उसका अमाउंट फाइंड करना होता है, अगर अमाउंट फाइंड करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। और अगर अमाउंट गिवन है, अमाउंट गिवन है और हमको फाइंड करना है कॉइन, तो उस सिचुएशंस में डिवाइड करते हैं। क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। ये चीजें आप लोग नोट्स में लिख सकते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बना करके। तो यहां पर हम लोगों का केस में क्या है, हम लोगों के केस में यहाँ क्या है कि अमाउंट गिवन है और कॉइन फाइंड करना है, तो कॉइन फाइंड करेंगे तो हम लोग डिवाइड करेंगे यहाँ पर, ठीक है। जब डिवाइड करेंगे कितना से हो जाएगा 2/5 इंटू में 10। हम लोग क्या किए हैं, एलसीएम लिए हैं बेसिकली इसका, 5 रुपीज का, 2 रुपीज का और 1 रुपीज का, ये सभी का हम लोग एलसीएम लिए हैं, तो 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, तो रेशियो निकल जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर भी 3/2 इंटू में 10, यहाँ पर भी 1/1 इंटू में 10, राइट। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, 2 यानी कि 4 is to यहाँ पे 15 is to यहाँ पर 10। अब इसको सॉल्व कर देंगे तो यहाँ पर रेशियो हमको तो 5 रुपीज का कॉइन का फाइंड करना है ना, सीधा सबका नहीं निकालते हैं। 4 आया है इसका रेशियो, कितना हो जाएगा 4/29 और इंटू में क्या हो जाएगा 58। तो 29 2 जा, और 4 इंटू 2 कितना हो जाएगा 8। यही हो गया इसका आंसर, राइट। तो ये थे आपके coin based questions. I hope आप सभी लोग समझ गए होंगे। इस तरह के क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में जनरली आते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं एज बेस्ड क्वेश्चंस को भी, जो कि रेशियो एंड प्रोपोर्शंस के मेथड से भी बन जाते हैं क्वेश्चंस। तो सबसे पहला जो एज बेस्ड क्वेश्चंस है आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। Average age of father and son is 42 years. Average age जो है फादर एंड सन का वो कितना दिया हुआ है 42 इयर्स। तो लिख लेंगे इधर फादर एंड सन का average age. After 8 years ratio of their ages, यहां पर क्या होगा ratio not ration, ratio of their ages will be 16:9। Find the age of son, find the age of son. तो यहां पर देखिए फादर और सन का क्या दिया हुआ है 16:9 का रेशियो गिवन है, राइट। कहता है क्या कि after 8 years ages will be इतना, मतलब 8 साल के बाद जो होता है वो रेशियो ऐसा होता है, ठीक है। और एवरेज जो एज दिया गया है फादर एंड सन का, तो एवरेज कैसे निकालते हैं, number total sum of observations by total number of observations. तो सम और is equal to उसका एवरेज कितना दिया हुआ है 42। तो जब इसको फादर प्लस सन करेंगे और इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे कितना हो जाएगा 84 हो जाएगा, राइट, 84 हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे बेसिकली यहां पर जो है आफ्टर 8 इयर्स जो है 100, यहां पर 84 इयर्स आया है और इसमें आफ्टर 8 इयर्स जो क्वेश्चंस में कर रहा है तो 8 इयर्स दोनों का बढ़ा, यानी कि फादर्स का भी और उस सन का भी, तो टोटल कितना हो गया 16 इयर्स, दोनों को ऐड कर देंगे तो यहां पर कितना आ गया 100, ठीक है। ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन को क्योंकि इसी टाइप का सेम क्वेश्चन एक और देने वाला हूं। तो अब निकालना किसका है, find the age of son. आपको पता है जिसका हमको फाइंड करना होता है उसको हम लोग लिखते हैं न्यूमरेटर में, बाय दोनों रेशियो का सम कर देते हैं 25 और इनटू में क्या हो जाएगा 100। 100 कहां से आया, यहां से आया। कैसे आया अभी एक बार फिर से रिपीट कर दूंगा। तो 4 टाइम्स में तो 36 ईयर्स, ये 36 ईयर्स जो आया है इसमें 8 को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए क्योंकि 8 ईयर्स बढ़ा था तब इतना आया था, तो 8 घटा देंगे 28 ईयर्स, तो जो सन का एज हो रहा है वो 28 ईयर्स हो रहा है। I hope समझ गए होंगे ये क्वेश्चंस को। फिर से कहेंगे तो आप एक बार रिपीट कर देता हूं मैं, ध्यान से समझेंगे।
सबसे पहले average age of father and son का जो दिया हुआ है वो 42 इयर्स दिया हुआ है। तो एवरेज का फॉर्मूला होता है कि sum of observations by total number of observations is equal to 42, और यहाँ पर F plus S is equal to 84, यहाँ पे 84 बाई 16 और बाई 100। तो इस तरह से यहाँ पे टोटल जो है हम लोगों ने यहाँ पर 16 इसलिए लिया है क्योंकि फादर का भी 8 इयर्स बढ़ेंगे और बच्चों का भी बढ़ेंगे, मतलब सन का भी। चलिए सेम इसी टाइप का एक और क्वेश्चन करते हैं। आपके स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, इसको सॉल्व करिए खुद से, वीडियोस को पॉज कर लीजिए और खुद से ट्राई करिए इसको सॉल्व करने का। क्वेश्चंस बहुत ही बेसिक सा है और आसान सा क्वेश्चन है। अगर आप पिछले क्वेश्चंस को समझ गए हैं तो ये क्वेश्चंस बन जाएंगे। क्वेश्चन है बेसिकली कि average age of father and son is 28 years, after 4 years ratio of 3 of their ages will be इतना। यानी कि एवरेज एज जो है फादर और सन का, वो एवरेज एज कितना दिया हुआ है 28 इयर्स। तो अब आप अगला स्टेप जानते हैं कि F plus S जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 56 इयर्स हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो। और क्या कहता है कि यहां पर आफ्टर कितना years, after 4 years ratio of their ages will be. तो देखिए 4 इयर्स का रहा है ना, तो 4 इयर्स सन में भी बढ़ेगा, 4 इयर्स फादर्स में भी बढ़ेगा, तो 4 4 दो बार मल्टीप्लाई होगा यानी ऐड होगा, तो 8 साल। तो इसमें क्या करिए आप आराम से 8 साल ऐड कर दीजिए। जितना भी ईयर्स आफ्टर कहेगा ना सीधा उसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे फादर और सन वाला केस में। तो यहां पर कितना हो जाएंगे, यहां पर हो जाएंगे 64, 64। तो ये आपका फाइंड हो गया। और रेशियो कितना हो जाता है तो लिख लेंगे इस साइड, फादर एंड सन का जो रेशियो है वो 3:1 है, 3:1 है। Find the age of father before 5 years, age find करना है फादर का 5 साल पहले, राइट। तो यहाँ पर फादर का एज फाइंड करना है ना, तो जिसका फाइंड करते हैं उसको क्या लिखते हैं, ऊपर में अब बाय में नीचे में सम ऑफ रेशियो, और इनटू में कितना है टोटल एज 64, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो 16 हो गया, 16 3 जा 48, और 48 में कितना 5 इयर्स पहले कहता है, बिफोर 5 इयर्स कितना होगा। तो देखिए प्यारे बच्चों, अभी 4 इयर्स बाद की बात की है, फिर बिफोर, तो 4-5 साल पहले और फिर ये 4 साल वाला, तो टोटल कितना हो जाएगा 9 साल बैक चलेंगे, माइनस में 9 साल कर देंगे, यानी कि 39 इयर्स हो रहे हैं इसके जो उसके फादर हैं उसका एज। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं कुछ बच्चों के लिए, 9 इयर्स क्यों मल्टीप्लाई किए हैं, तो 9 इयर्स इसलिए मल्टीप्लाई किए हैं क्योंकि यहां पर कहता है आफ्टर 4 इयर्स, हमने जो फाइंड किया है यहां पर क्या निकाला है, आफ्टर 4 इयर्स आया है 48, लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है आफ्टर 4 इयर्स, तो चलो ठीक है, हमको बताओ जो फादर्स का एज था, प्रेजेंट एज था, उसका बिफोर 5 इयर्स, यानी कि 4 इयर्स इधर आगे बढ़ गए, उधर उससे भी 5 साल पहले का पूछ रहा है, तो टोटल 9 साल पहले का पूछ रहा था आपसे, तो 39 is the right answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेम क्वेश्चन है कि 10 years before ratio of age of father and son is 3:1। तो पहले तो रेशियो लिख लेंगे, father and son. 10 years before जो है वो रेशियो क्या है, 3:1 है। And after 10 years ratio will become 5:3। After 3 years जो है रेशियो कितना आ जाता है, 5:3 हो जाता है, 5:3 हो जाता है। Find the age of son after 5 years, son का एज निकालना है आफ्टर 5 इयर्स। तो देखिए पहले रेशियो को सेम करने का कोशिश करिए, यहाँ दोनों का रेशियो क्या है, सेम है। तो क्वेश्चन समझते हैं, पहले 10 इयर्स क्या था, बिफोर था, फिर क्या कहते हैं रेशियो इतना था, आफ्टर 10 इयर्स फिर 10 ऐड कर दिए और will become इतना। फाइंड the age of, और आफ्टर 5 इयर्स फिर कह रहा है तो 5 साल ऐड कर देंगे, 25 इयर्स। आंसर तो ऐसे ही निकल गया, लेकिन चलिए इसको देखते हैं। यहाँ पर 2 2 का डिफरेंस है रेशियो में, इस साइड भी और इस साइड भी, फादर के एज में भी और सन के एज में भी, और कितने -10 साल के गैप में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, 2r is equal to 20 years, तो 1r is equal to कितना, 10 ईयर्स, राइट। यही हो गया इसका आंसर। आंसर मेन हुआ 25 ईयर्स। ओके, ये तो रेशियो है सिर्फ। I hope समझ गए होंगे। वीडियोज को पॉज करके बैक करके फिर से समझने का कोशिश कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ratio of present age of A and B is 5:3। Ratio जो है प्रेजेंट एज का ए और बी का वो कितना है, 5:3 है।
तो 5:3 लिख देंगे। After 7 year ratio will become 3:2। 7 year के बाद रेशियो जो बिकम हो जाता है वो 3:2 हो जाता है। कितना हो जाता है? 3:2 हो जाता है। कब? आफ्टर 7 ईयर। ठीक है, तो पहले यहां पर इस रेशियो को सेम करना पड़ेगा। इधर का गैप है 1 का और इधर का गैप है 2 का। इसको अगर 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पर 6 आ जाएगा, और इसको अगर 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पर भी, अगर इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पर 4 आ जाएगा। तो अब जो है ये नया जो रेशियो आया है, तो दोनों रेशियो के बीच में कितना का डिफरेंस, 1 का और इधर भी 1 का। ठीक है, यही सेम करना था। तो 1 ईयर का मतलब क्या, 1 ईयर का मतलब है, या इसको लिखिए इस तरह से, 1 आर का 1 रेशियो का मतलब है 7 ईयर, 7 ईयर्स। तो 8 रेशियो का मतलब क्या होगा? 8 रेशियो मतलब दोनों का find the sum of present age, sum कहता है ना, तो दोनों के बेसिकली जो एज है उसके रेशियो को ऐड कर दिए, तो कितना हो गया, 8 रेशियो हो गया। तो क्या हो जाएगा, 7 गुना 8 यानी कि 56 ईयर्स हो गया आंसर, राइट। अगला क्वेश्चन करेंगे। 16 years ago A was 9 times older than B। 16 years ago जो है A जो है वो 9 टाइम्स ओल्डर देन है B से, मतलब कि वो 9:1 के रेशियो में दिया हुआ है। And 8 years from now ratio of their ages will be 3:1 दिया हुआ है। What was the ratio of their ages before 8 years, यानी कि 16 इयर्स अगो कह रहा है तो 16 साल पहले, और 8 इयर्स बाद भी बात हो रहा है। तो यहां पर जो है पहले रेशियो को सेम करके ट्राई करते हैं करने का। इनटू में उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दी, इनटू में 8 से। ये अपने मन से करते हैं हम लोग कि रेशियो को किसी तरह से इक्वल करें। तो यहाँ पर 18:2 आ गया, यहाँ पर कितना आ गया 24:2 आया, राइट। अब दोनों के बीच का गैप कितना 6 का, और इधर का भी रेशियो का गैप कितना 6 का, रेशियो सेम हो गया, राइट। तो 6R is equal to कितना, टोटल कितने का गैप है 24 साल का, कितना का, तो 24 ईयर्स। तो R is equal to कितना 4 ईयर्स। तो यहां पर जो ये रेशियो है इसको क्या करेंगे, 4 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 4 ईयर्स निकला एक रेशियो का, तो ये हो गया 96 ईयर, और इसको अगर करेंगे तो ये हो जाएगा 32 ईयर। दोनों का रेशियो निकाल दीजिए। रेशियो कब निकालेंगे, जब आप 16 साल पहले का उम्र निकालेंगे, तो इसमें 16 साल घटा दीजिए पहले दोनों में, क्योंकि 16 साल पहले का रेशियो क्या था वो निकालना है। तो ये हो जाएगा 80 और ये हो जाएगा आपका 24, 24 नॉट 16 हो जाएगा, कितना हो जाएगा 16। अब इसका रेशियो निकाल लेंगे तो 16 1 जा और 16 5 जा, यानी कि 5:1 का रेशियो आया। यही हो गया इसका आंसर। कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर एक बार फिर से, चलिए इसको एक बार फिर से समझते हैं। हर चीज को मैं इरेज कर देता हूं और फिर से इसको एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए कहता है 16 इयर्स अगो, तो 16 इयर्स पहले की बात हो रही है, प्लस फिर 8 इयर्स आफ्टर भी का बात होता है। तो ए और बी का जो रेशियो है उसको पहले लिखिए। कहता है कि A was 9 times older than B। देखिए कभी कभी क्वेश्चंस में आपको इस तरह से रेशियो गिवन नहीं रहेगा, यहाँ पर मैं हिंट के लिए दे दिया हूं, लेकिन एग्जाम में आपको सीधा लिखा रहेगा 16 years ago A was 9 times older than B। इसका मतलब आपको समझना पड़ेगा कि 9:1 है। तो ए और बी कितना है 9:1। फिर कहता है 8 years from now ratio of ages will be 3:1, 3:1। What was the ratio of their ages before 8 years, मतलब 8 साल पहले रेशियो क्या होगा उसके एज का, 8 साल पहले उसके एज का रेशियो क्या होगा वो फाइंड करके बताइए।
तो देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पर सबसे पहले जो आपका टारगेट होना चाहिए कि रेशियो को किस तरह से सेम कर सकते हैं रेशियो, ठीक है। तो इसको हम वही किया कि हमने किया था कि 2 से मल्टीप्लाई किया था और इसको हमने बेसिकली 8 से मल्टीप्लाई किया था। तो न्यू रेशियो जो आया था ये 2 से मल्टीप्लाई किया तो 9 को तो हो गया 18, इस 2 में 2 इंटू 1 तो 2 हो गया। फिर उसी तरह से 8 3 जा 24 और इस 2 में 8, इस 2 में 8, ये रेशियो हो गया। अब इस दोनों के बीच का गैप देखेंगे 6 है, इधर का भी गैप 6 है। That means 6 ratio is equal to कितना ईयर्स का गैप है, that means 24 years का। कितना का है, 24 ईयर्स है ना, 24 ईयर्स, 16 और 8, 24 ईयर्स। अब आर का वैल्यू यहां से कितना निकल गया, 4R। कितना निकल गया, 4R। अब ये 4R जब निकला तो इस 4 को 24 को मल्टीप्लाई कर देंगे 4 से तो हो जाएगा 96, और इसको भी 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा 32। अब यहाँ पर दोनों में 8 साल पहले की बात, 16 साल पहले का बात हो रहा है, तो इसमें दोनों में 16 साल घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, जब घटाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 80 और यहाँ पर हो जाएगा 16, 16 1 जा और 16 5 जा। तो ये जो नया रेशियो आ गया ये 5:1 का, ये हो गया इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग। यहाँ पर 9:4 है। Ratio of income of A and B is 9:4 and ratio of their expenses 7:3। If each save rupees 500, find the income of A and B. अच्छा सा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। A और B का निकाल लीजिए, इनकम पहले निकाल लीजिए और एक्सपेंडिचर खर्च निकाल लीजिए। इनकम क्या है, 9:4 है और एक्सपेंडिचर कितना है, 7:3 है, राइट। तो रेशियो वही चीज सेम करते हैं हम लोग, तो इसको क्या कर लीजिए, रेशियो सेम करने के लिए 4 से मल्टीप्लाई और इसको सेम करने के लिए 5 से मल्टीप्लाई। तो कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, 36 और यहाँ पे 16 और यहाँ पर कितना हो जाएगा 35 और 15।
दोनों के बीच का गैप कितना है यहां पर 1 का, और यहां पर गैप कितना है 1 का। रेशियो सेम हो गया है ना, तो 1 रेशियो is equal to 500। तो जब 500 निकल गया 1 रेशियो का वैल्यू, तो क्वेश्चंस में क्या, find the income of A and B, तो ये तो इनकम ही था ना पहला रेशियो, तो 36 को मल्टीप्लाई कर दीजिए 500 से, और इसी तरह से 16 को भी मल्टीप्लाई कर दीजिए 500 से। क्या आएगा मल्टीप्लाई करके यहाँ पर 8000, 8000, 8000, और यहाँ पर 36 को 500 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 18,000। तो ये हो गया आपका बेसिकली क्या, आपका रेशियो निकल गया। क्या निकल गया, आपका इनकम निकल गया ए और बी का। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 19 को अब आप लोग सॉल्व करेंगे, होमवर्क है, खुद से सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। चलिए मैं इसको भी सॉल्व कर देता हूं, 20 नंबर होमवर्क दे दूंगा। देखिए सबसे पहले ए, बी और सी, इसमें आप देखिए 2:3:5 रेशियो क्या दिया हुआ है, क्योंकि यहां पर इंक्रीमेंट जो है परसेंटेज में दिया हुआ है, इसीलिए आप अपने सहूलियत के लिए इस रेशियो को 100 में भी मान सकते हैं। जैसे कि 2 दिया हुआ है तो 200 मान लीजिए, is to 3 दिया हुआ है तो 300 मान लीजिए, 500 मान लीजिए, इस तरह से। ठीक है, हमने मान लिया क्योंकि परसेंटेज में हमको क्वेश्चंस दिए हुए हैं अपने सहूलियत के लिए। ए का कितना परसेंट है, 15% इंक्रीमेंट है, इसका 10% है और इसका 20% है। ठीक है, अगर इसका 15% बढ़ेगा तो 200 का 15% होता है 30, तो ये ऐड हो जाएगा अगर इंक्रीमेंट हो गया तो 230 हो जाएगा। और 300 का 10% होता है आपका 330, यानी कि हो जाएगा, और 500 का 20% हो जाएगा 600। ठीक है, परसेंटेज निकालने के लिए आपको आता है क्योंकि आपने परसेंटेज चैप्टर को पढ़ा है, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। अगर नहीं पढ़ा है तो मैं एक ब्रीफ में समझा देता हूं यहां पर कि अगर 200 का 15% निकालना है तो 200 गुना 15/100 करते हैं और इसको सॉल्व कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा, ये 00 00 तो ऐसे खत्म, 15 दूनी 30 हो गया। तो 200 का 15% निकाले और इंक्रीमेंट हो रहा है कितना का, तो बेस में जितना का इंक्रीमेंट हुआ वो ऐड हो जाता है, इसीलिए यहाँ पे 230 हुआ। अब यहाँ पर ये जो रेशियो आया है नया वाला, इसमें देखिए ये जीरो इससे कट गया, ये जीरो इससे कट गया, सब खत्म। क्या आया एक्चुअल रेशियो? एक्चुअल रेशियो आया है 23:33:60। ठीक है, ये आया है न्यू रेशियो। तो क्या कहते हैं, find the new ratio of their salaries. तो ठीक है, हमने नया ratio of their salaries निकाल लिया, यही हो गया इसका आंसर। ठीक है, कितना इजी था क्वेश्चंस।
एक और तरीका से इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता था। कौन से तरीका से सर? डायरेक्टली हम लोग एज्यूम करते इसके सैलरीज को 100, तो 100 में 15% बढ़ा देते तो 115 हो जाती। बेस मानते 100, इनटू में 2 कर देते। क्यों 2 करते? क्योंकि रेशियो 2 दिया हुआ है, ठीक है। फिर is to 10% का इंक्रीमेंट हो रहा है तो 110 बटा 100 करते और इनटू में हम लोग क्या करते, 3 कर देते, जो रेशियो गिवन है, है ना। और फिर लास्ट वाला स्टेप में क्या हो जाता, 120 बटे 100 गुना में कितना हो जाता है यहां पर 5। इसको सॉल्व कर देंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो वही आएगा 23:33:60। दोनों मेथड से इस क्वेश्चन को बना सकते थे, इधर से भी आंसर आ गया, राइट। तो क्वेश्चंस आप कितने तरीकों से बना सकते हैं और कितने कम टाइम में बना सकते हैं, ये बहुत मायने रखता है एग्जामिनेशंस में, राइट। चलिए अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, an employer reduces the number of his employees in the ratio of 9:4 and increases of their wages in the ratio of 2:5. What is his total ratio increases or decreases? Total ratio इसका इंक्रीज किया है, डिक्रीज किया है। तो पहले तो एम्प्लॉय जो है उसका रेशियो लिख लेते हैं, कितना है 9:4 है। वेज कितना दे रहा है, वेज का रेशियो देख लेते हैं। तो वेज जो दे रहा है ये 2:5 के रेशियो में दे रहा है। तो यहां पर अगर हम लोग दोनों के को ऐड मल्टीप्लाई कर दें तो 18 is to कितना हो गया 20, 2 टाइम्स में अगर कैंसिल आउट करते दोनों को तो 9:10 आया। तो 9:10 के रेशियो में वो कहता है इंक्रीज किया या डिक्रीज किया। What ratio his total ratio increases और डिक्रीजेज। तो ये हुआ है इसका टोटल रेशियो। टोटल रेशियो find करना था, ठीक है, that's all. अगला क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन के ऊपर है 21 नंबर क्वेश्चन। कहते हैं कि 5625 is divided among A, B and C in such a way that A receives half the sum of B plus C। यानी कि A को जो मिलता है वो B plus C का आधा मिलता है, ठीक है। And B receives 1/4 of A plus C, यानी कि B को जो मिलता है वो A plus C का 1/4 मिलता है। तो क्या कहता है कि find the amount received by A plus B, A plus B को कितना अमाउंट मिला है ये बताइए। तो देखिए प्यारे बच्चों, अगर हम लोग इसको यहां पर लिखें कि A bye में B plus C is equal to 1/2 और ऊपर भी 5 से मल्टीप्लाई नीचे भी 5 से मल्टीप्लाई, तो ये आता है 5/10, 5/10। अब यहां पर लेते हैं B by A plus C अगर करते हैं तो हमको आता है 1/4 और इसको मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर भी 3 से नीचे भी 3 से, तो ये आएंगे हमको 3 बाय में 12। ओके ओके, अब ये है हमारा A plus A B C का रेशियो, A B C का रेशियो, राइट। तो यहां पर हम लिखेंगे A B और C। क्या आया है रेशियो? A का वैल्यू कितना है 5, B का कितना आया है, यहां पर B है, B का आया है 3 और C क्या पता है हम लोगों को, तो A और B अगर पता है तो C तो पता चल ही जाएगा, यस और नो। B कितना होगा, B है 3 और यहां पर दोनों का सम दिया हुआ है 10, तो नहीं निकल जाएगा, आराम से निकल जाएगा। तो यहां पर है कितना 7। तो हमको निकालना किसका है, निकालना है हमको A और B का, दोनों के सम को निकालना है। तो A और B का रेशियो क्या है, 5 और 3, तो 5 और 3 8/15 और इनटू में 5 6 2 5। अब इसको सॉल्व कर देंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 3000। यही हो गया इसका आंसर, राइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, the ratio of A and B 1 years ago was 3:2। तो इसमें लिख दीजिए 3:2 and their income of A and B last year to present year are 2:3 and 3:4 respectively, and total present income of A and B is 21,500. Find the income of B. इसको बहुत इजी वे में बनाया जा सकता है, लास्ट ईयर और प्रीवियस ईयर देख करके। 2:3 का दिया हुआ है यहाँ पर रेशियो, और यहाँ पर दिया हुआ है 3:4 नेक्स्ट रेशियो ए और बी। इसको 9 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसको 4 से, 27 और ये हो जाएगा 16, क्योंकि 9 और 4 से मल्टीप्लाई। ये क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों के मन में। इस क्वेश्चन के लिए एक और शॉर्टकट ट्रिक हो सकता है, इसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, राइट। इस क्वेश्चन को और बेहतर ढंग से शॉर्टकट ट्रिक्स में समझाना चाह रहा हूँ। हालांकि इसको सॉल्व किया जा सकता है, जनरल अप्रोच से सॉल्व किया ही जा सकता है, बट जनरल अप्रोच से हम लोग सॉल्व करना नहीं है, मतलब इसको और इजी वे में हमको सॉल्व करना है। तो नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग देखेंगे 22 नंबर क्वेश्चंस के बाद, 21 नंबर क्वेश्चन के बाद 22 नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो आज की इस एपिसोड में बस इतना ही रखते हैं, मिलेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।